आज मुंबई आएंगे शिंदे समर्थक विधायक विधायकों को लेने गोवा पहुंचे हैं एकनाज शिंदे लंज की बाद मुंबई रवाना होंगे सभी विधायक 12 बजे दीपक केसरकर करेंगे प्रेस कॉनफरेंस तो 12 बजे दीपक के सरकर प्रेस कॉंफेंस करेंगे अब देखना यही मैठ पूर्ण की दोरान क्या कुछ है हैं बाते दीपक के सरकर की ओर से कही जाती हैं तो आज मुंबई आएंगे शिंदे समर्थक विधायक, विधायकों को लेने गोवा पहुंचे हैं एकनाज शिंदे अब वो अपने साथ इन तमाम वधायकों को लेकर के मुंबई पहुँचेंगे और देखना यही मैटपूर्ण की जब एकनाज शिंदे गोवा पहुँचेंगे तो किस तरीकी का माहूल वहाँ पर रहता है क्योंकि जब उनके नाम को लेकर खोष्णा की गई कि वो M बनने वाले हैं तो जोरान गोवा की तस्वीरे भी सामने आई थी जो जश्न की तस्वीरे थी खूशी के जहार की तस्वीरे थी तो ऐसे में जब आज एक नाज शिंदे गोवा पहुंचें तो ऐसे में यह तस्पीरे और भी जादा मैतुपोन हो जाती है और भी जादा खास हो जाती है रंज के बाद मुंबई रवाना होंगे सभी विदायक और जब यह तमाम विदायक मुंबई रवाना होंगे तो उस दोरान की तस्वीर भी बहुत ज़ादा खास और मैतुपॉन क्योंकि ये तमाम वो विधायक है जिनके दम पर एकनाज शिंदे हुंकार भर रहे थे और उनके साथ के साथ ही वो सीम की कुर्सी तक पहुँच पाए हैं तो बगावत के तौफे का अंतिजार भी ये विधायक कर रहे होंगे देखना ये भी मैतुपॉन की इन विधायकों में से किस-किस को बगावत का तौफा मिलता है तो बारा बजे दीपक के सरकर के और से प्रेस कॉन्फरेंस की जाएगी प्रेस कॉन्फरेंस के दौरान क्या कुछ आहें बाते की जाती है क्या कुछ आहें बाते सभी के समक्ष रखी जाती है यह देखना अपरे आप में बेहद मेर्पोन हो जाता है क्योंकि एकनाश हिंदे के और से भी कई तरीके के बयान सामने आए उन्होंने कहा कि लोग विपक्ष से सत्ता की और आते हैं हम सत्ता से विपक्ष के और गए और उसके बाद हिंदुतों के मुद्दे को लेकर उन्होंने ये बगावत की हाला कि उनके और से इस तरीके के बयान भी लगातार दिये गए कि वो शिवसेना के लिए ही लड़ रहे हैं शिवसेना की जो सोच है विचारधारा है उसी के लिए लड़ रहे हैं बाला साहिब ठाकरे के विचारधारा पर वो चल रहे हैं अब देखना सबसे ज़्यादा मैतपूर्ण यही, सबसे ज़्यादा खास यही कि किस तरीके का माहूल जब एकनाज शिंदे अपने समर्थक विधाईकों के साथ मुंबई पहुंचेंगे यह तस्वीर भी ज़रा देखें उनके काफिले की यह तस्वीरे हैं तो 12 बजे दीपक के सरकर्ट की प्रेस कॉंफरेंस पर भी सभी की निगाहें रहेंगे CM शिंदे, डिप्टी CM 98 की बैठक देराथ हुई CM शिंदे और डिप्टी CM 98 की बैठक बैठक में मंतरालियों के बटवारे को लेकर चर्जा की गई तो बैठक अपने आप में ये मैठक पूर्ण थी क्योंकि देविंदर फड़नवीस जो डिप्टी CM है माराष्ट के अब और एकनाज शिंदे जो माराष्ट के CM है दोनों के बीच में बैठक और बैठक के दोरान मुद्दा साफ है तै है कि मंतरालियों के बटवारे को लेकर चर्चा हूँ तो एक और बड़ी खबर आपको बता देते हैं माराष्ट की राजनीती से जूड़ी हुई एकनाज शिंदे के सांसद बेटे शिवसेनाज छोड़ेंगे सुत्रों के हवाले से एक खबर है सांसद श्रीकान शिंदे जल्द ही छोड़ सकते हैं पार्टी तो पार्टी जल्द ही सांसद श्रीकान शिंदे छोड़ सकते हैं तरीके की जानकारी भी सामने आ रही है जो परिस्तित्यां थी वो बदल चुकी है अब सबसे बड़ा सवाल यही कि मारास्ट आने वाले दिनों में किस तरीके की राजनीती को देखने वाला है किस तरीके की सियासी खल्चल को देखने वाला है क्योंकि सम्मिकरण अब बदले हुए है चेहरे बदले हुए है और रण शिन्दे जब साथ हैं तो किस तरीके की राजनीती आने वाले वक्त रहा है।